एक सेरियल किलर अलग-अलग फैमिली की मदर के साथ अफेर करकर उन्हें टार्गेट करता है एसे एक फैमिली को उसने टार्गेट किया पर हमारे मेन क्यारेक्टर कुस पर शक चला जाता है अब आगे क्या होगा या हम आज के हमारे मुवी देखेंगे अगर आपको वीडियो चलगता है तो प्लीज इससे लाइक और कमेंट जरू कर दीजेगा तब बीन अकसी तरीके एक्स्पनेशन स्टार्ट करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हम हमारे मेन क्यारेक्टर डेविड को देख सकते हैं सुबा उने पर लोग जिस तरीके से सब नॉर्मल सी चीज़े करते हैं यही सब डेविड नहीं की और आज बाहर जाने के लिए रेडी हो रहा था गर में एक फैमिली के साथ उसके हम फोटोस देखते हैं पर जब वो घर से निकला तब हम घर में सब के डेट बोडिस देखते हैं डेविड एक सीरियल की लर है इस फैमिली की मदर के साथ उसने शादी की थी और अब बहुत दिनों बाद उन्हें मार कर वो चला किया पुलीस इन्वेस्टेशन की जाती है पुलीस आमें पता चलता है कि डेविड ने बहुत बार क्या हुआ है उनके पास डेविड की कोई भी आइडेंटीटी नहीं डेविड की चो फोटोस थी वो भी अपने साथ लेकर गया वो हमेशा कैश प्रेमेंट करता है तो इसकी आइडेंटीटी पाने का उनके पास कोई भी वे नहीं था अब कुछ दिन बीच जाते है और सुपर शॉप में डेविड सुजैन से मिलता है सुजैन का बेटा शॉण कुछ लेने की जीद कर रहा था पर डेविड ये देखकर गहता है तो मैं अपनी मदर के सुननी चाहिए अगर तुम लाइफ में लड़कियों की सुनोगे तो लाइफ में तुमारा बहुत बेनिफिट होगा डेविड के बाद सुजैन को बहुत ही अच्छी लगी वो डेविड की रिंग देखकर उसे खहती है तुमारी वाइफ बहुत ही लगी होगी ये रिंग से ब डेविड सिंपधी पाने के लिए यूर्ज करता था सुजैन के दो छोटे बच्चे और एक बड़ा बेटा माइकल है माइकल अपने स्कूल में बहुत ही जादा ट्रबल क्रेट करता था तो इस वज़े से उसे मिल्टरी स्कूल में भीज़ दिया था अब वो अपनी हॉलिडेस के लिए वापस आया माइकल डेविड से भी मिलता है पर जादा उससे कुछ भी बात नहीं करता सुजैन अपनी शादी को लेकर बहुत कुछ थी है वो अपने फ्रेंड से बुच्छती है क्या मैं जलबाजी तो नहीं कर रही वो माइकल से कहता है कि मैं कारबेंटर बनना चाहता हूँ इसी वज़े से चीज़े करता हूँ उसने फिर सब्जेक चेंज करकर का कि फैमिली मेरे लिए बहुत ही इंपोर्टन्ट है मैं नहीं चाहता कि हम कभी भी एक दुसरे से दूर जाए वो माइकल के साथ अच्छी रिलेशनशिप चाहता है उसने माइकल से कहा कि तुम भी फैमिली के लिए ज़रा एफर्स लेना और मैं तुम्हें मिलिटर स्कूल फिर से नहीं बेजूँगा रात में सुजान माइकल से मिलने के लिए वो से कहती है कि डेविड सर्चूश में बहुत ही अच्छा है माइकल कहता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी गडबड नहीं करूँगा यह सब वो अपनी मदर पर गुसा होकर ही कह रहा था डेविड ने सुजान को समझाया कि मैं उसे और एक चांस देना चाहिए अगली दिन डेविड फिर माइकल की स्कूल में जाता है माइकल ने पहले बहाँ पर चगड़े किये थे इस वज़े सो बैंड था पर डेविड ने उसके टीचर से बात करकर उसे फिर से उसमें एडमिशन दे दिया माइकल को यह बात बहुत यह अच्छी लगी केली भी इसके लिए एक्साटेर थी कि माइकल उसके साथ रहेगा एक दिन डेविड ने पहले शॉन वीडियो गेम्स कहल रहा था उसके मदर ने कहा कि आवाज ज़रा कम करो पर शॉन माना नहीं उससे में डेविड उसके पास जाता है उसका गला दबा कर उसने उससे रिमोट छीन लिया उससे वह हैस कम रखने के उसने वार्निंग दी माइकल और के लिए स्विमिंग पूल में एक्साथ है इससरे को किस कर रहे थे इससब डेविड ने देखा और सुजन से बात करता है कहता है कि इससब इनका करना ठीक है ये एज इन सब के लिए सही नहीं होती सुजन ने कहा कि तुमें भी जरा मॉडर्न बनना चाहिए इस तरीके से तुम नहीं सोच सकते है टीनर करते हैं बातों बातों में माइकल को बता चला कि टीवी पर देखे पूलिस उसके वारे में बात कर रही थी पूलिस ने डेविड की स्केज बनवाई थी और इस सेरियल किलर से दूर रहने के लिए कहा हुआ था ये सब बात सुनकर सुजन को बहुत ही हसी आई और अपनी नेबर को सीरिसली नहीं लेती हसकर ये बात उसने डेविड से भी कही ये सारी चीज़े माइकल सुन रहा था आज काम पर जाते वक्त डेविड इस नेबर को देख कर जाता है डेविड ने माइकल को आज लंच के लिए बोला है उसे कहता है तुमारी मदर से में शादी करने वाला हो उससे देखने के लिए गई तो उसके पीछे माइकल था माइकल उसे बेस्मेंट के स्टेज से नीचे किरा कर मार डालता है एक दिन माइकल और केली रूम में थे ये दोनों इंटिमेट होने वाले थे तब भी डेविड बाहर से देख रहा था केली को इस बात से बहुत ही अनकमफ़टेबल लगा और वो घर पर चली जाती है माइकल डेविड से बुछता है कि तुम यहाँ पर कर क्या रहे थे डेविड ने कहा कि मैं अभी अभी घर पर आया और मेरी रूम में जाय रहा था डेविड और सुजसान माइकल से गएते हैं तुम ए केली कीतने जादा पास नहीं जाना चाहिए लोग उसके बारे में गलत समझेंगे माइकल डेविड से गहता है तुमें भी मेरी मदर के साथ नहीं रहना चाहिए था इनकी आगे बाद हो पाती तो ये Michael के फादर बहुत ही गुशा होकर घर में आये वो David को धमकाते हैं कभी भी मेरे बेटे को हाथ मत लगाना David ने Sean को previously hurt किया था इस सवजे से Michael के फादर बहुत ही ज़ादा गुशा थे वो बारने वाले थे पर Michael उन्हें रोक लेता है बाराने के बाद Michael के फादर ने उसे पूचा तुम उसे बात क्यों नहीं कर रहे हैं मैं तुम्हारे साथ भी time spent करना चाहता हूँ Michael भी इसके लिए हा कहता है Susan को पता ही नहीं था कि David ने Sean को हाथ लगाया ये दोनों फिर Sean के पाज आते है और David उसे sorry कहता है उसने कहा मैं इस family में नया हूँ तुम्हें कुछ mistakes करूँगा पर आपको मुझे माफ करना पड़ेगा Susan डेविड को warning दे देती है कि कभी भी किसी को भी हाथ मत लगाना ये उसे सही नहीं लगता जैसे कहा मैं पता है कि आज कल डेविड सुजैन की एक friend जिसका नामे जैकी उसके साथ real estate के office में काम कर रहा था जैकी नहीं उसे का तुम्हें salary देने के लिए हमें तुम्हारी identification लगेगी इस सब कुछ तुम सब्मीट कर देना डेविड ये चीज़ कभी भी नहीं कर सकता क्योंकि पुलिस को उसके बारे में पता चल जाएगा वो इसके लिए कोई भी reason नहीं दे रहा था सुजैन उसे बार-बार पूछ रही थी पर डेविड फिर गुस्सा होकर वहाँ से चला जाता है एक दिन सुजैन ज़रा बाहर गई थी तो माइकल के फादर उससे मिलने के लिए घर पर आए उस राज जो भी हुआ था इसलिए उन्होंने डेविड से माफी माँगी फादर डेविड से गयत है मैंने तुम्हारे बारे में उसे बात बहुत यजीब लगती है सुजैन से उसने पुछा तुम उसके बारे में जानती क्या हो सुजैन कहती कि मैं आजकल बहुत खुश हो वो डेविड पर डाउट करे सारी चीज़े खोना नहीं चाहती उसने फ्रेंड से का मेरी खुशी में तुम सब लोग खुश रहो जैकि अब तक इस बात को जाने देने के लिए रेडिय नहीं थी वो और भी इंवेस्टिकेशन करने का डिसाइड करती है आज माइकल और सुजैन को लगता है कि माइकल के फादर आये ही नहीं सुजैन ने आकर माइकल से बात कि कहा कि तुम्हारे फादर हमेशा ऐसे ही करते है पर डेविड ऐसा नहीं है वो इस फाइमिली को फिर से एक दिखना चाहता है तुम्हें भी इसके लिए इंफर्स करने चाहिए माइकल कहता है कि मैं समझ सकता हूँ डेविड ने माइकल के फादर के फोन से उसे मैसेज कर दिया था कि वो बीजी है और आज आ नहीं सकते है थोड़े दिनों में पुलीस को पता चल गया कि नेवर की डेथ हो कही है उन्हें लगा था कि स्टेर से नीचे गिर कर उनकी डेथ हो कही इसके बारे में डेविड जब किसे से बात कर रहा था तो माइकल ने सुन लिया माइकल रियलाइस करता है कि डेविड को सिर्फ पता चला कि उसकी नेवर की डेथ हुई है वह यह नहीं पता चला था इस्टेर से नीचे गिर कर हुई ये बात उसे कैसे पता थी उस पर शक करने लगता है इस सारी बात उसने केली से कही तो केली से ये भी कहता है उसने अपनी डॉर्टर का नाम चेंज किया है पहले उसने कुछ और बता है था और बाद में कुछ और बता है केली कहती कि तुम बहुत ज़्यादा सोच रहे हो वो चाहती थी कि माइकल कोई भी ट्रबल क्रेट ना गरे ताकि वो उसके पास से रह सके डेविड आकर कहता है कि थोड़े टाइम के लिए में ज़रा बाहर जा रहा हूँ डेविड के जाने के बाद माइकल डारेकल उसके रूम में आ गया केली उसे मना कर रही थी पर माइकल को डेविड के बारे में और भी इन्फरमेशन चाहिए थी थोड़ी दर में अजानक से डेविड फिर से वापस आ जाता है केली और माइकल घर में छुप गया है डेविड नोंने आसपास जुनने की बहुत ही कोशिश की पर बहुत चाला किसे यह फिर से विंग पूल के पास आ गया है डेविड समझ गया था कि पहले ही दोनों घर में ही थे माइकल को भी लगता है यह शाहिए तो ऐसे ही डेविड पर शक कर रहा है डिनर के बाद डेविड माइकल के पास आया उसे गता है शाहिद हम दोनों में दूरी आ रही है अगर ऐसा ही जलता रहा तो मैं तुम्हें फिर से मिलिटर स्कूल में भेज़ दूँगा माइकल फिर से डेविड पर शक करने लग गया वो राद में लाप्टाप पर पुलीस की वेबसाइट चेक करता है उसमें उसने डेविड की स्केज देखी है अगली दिन डेविड का स्केज माइकल ने केली को दिखाया तुम भी अब इस वाइमिली का पार्ट हो, तुमें हम सब का ख्याल रखना चाहिए डेविड केली को अलग नजरों से देख रहा था, उसे अंकमफ़टेबल लगा और वहाद से चली जाती है बहुत दिनों से माइकल की अपनी फादर से पात नहीं हुई थी, तो कॉल लगाता है बेस्मेंट में उसके फादर का मोबाईल बजने लग गया, डेविड डर जाता है, इसको जल्दी से कट नहीं कर पाता माइकल ने अपने रूम से बेस्मेंट से आवाज आरी ये नोटिस किया, पुल नीचे बहुचता है तो डेविड हॉल में था उसे लगा कि शायद डेविड का मोबाईल बजरा होगा, पर विभी व बेस्मेंट में जाकर देखना चाता था उसने बेस्मेंट का डोर उपन करने की कोशिश की पर वो लॉक्ट था, डेविड ने कहा कि इसकी चावी गुम हो गई है इस बात से माइकल का डेविड पर और वी ज़्यादा शक चला गया, सुजैन और डेविड जब एक साथ है तो डेविड की फोटो निकालता है रात में सुजैन कुछ घंटो के लिए ज़रा बाहर के, माइकल जब शावर ले रहा था, तो डेविड ने उसके मोबाई से उसकी इमेज डिलीट कर दिये माइकल ने डेविड को इसके रूम से बाहर आते हुए देख लिया था, यह सब आकर माइकल केली से कहता है वो चुपके से जाकर बेसमेंट देखना चाता था, रात में डेविड सुजैन की इमेल चेक करता है इसमें जैके ने लिखा है, मुझे डेविड ज़रा अजीब लगता है, मैंने एक प्राइविड इंविड के बारे में हमें और भी इन्वरमेशन देगा ये इमेल डेविड ने डिलीट कर दिया, जैके को अपने घर के बार को ज़ आवाज आई, सुजैन चातरी पड़ी हुई थी, उससे हो निकाल रही थी, तब भी डेविड पीछे से आता है, पानी में डुबा कर उसने उसे मार दिया थोड़ी दिर में सुजैन घर पर वापस आई, उसका थोड़ा सरदुकरा था, तो डेविड कहता है कि गोली ले लो, एक्च्वल में गोली नीन की थी, तो सुजैन शांती से सो जाती है, माइकल और केली घर पर आया है, माइकल कहता है कि तुम नजर रखना, उपर अगर को लीजर को नोटिस करता है, उसने देखा तो डायर्गल उसके फादर की बॉड़ी उसमें थी, वो बहुत ही ज़ादा डर गया, तभी केली बेस्मेंट के उपर से उसे आवाज लगा रही थी, डेविड है नोटिस करता है, और केली को मार कर बेहोश कर देता है, माइकल ने सब को मारना पड़ेगा, वो सुजैन के पीछे उसे मारने के लिए भागा, माइकल बहुत ट्राइगरता है, और फाइनल वो बेस्मेंट से बाहर निकला, सुजैन भाग कर बातरू में चीप गई थी, डेविड इसका दर्वाजा तोड़ देता है, दर्वाजा तोड़ते ह उसका सीशा नीचे गिर गया था, सुजैन ने उठा कर डेरिक्ली डेविड के नेक में डाल देती है, वो ही पर बार्ट तब में नीचे गिर गया, वो नीचे आती है और सब एक दूसरे को गले लगाते है, तब फिर से उनके पास आ गया, वोनने मारने वाला था, पर वो माइकल को पकड़ लेता है और अपने खुट के साथ माइकल को भी उसने नीचे किरा दिया यह दोनों बहुत ही इंजोड हो गए थे यहाँ पर पुलीस आया और माइकल को हम डारेकली हस्पिटल में देखते है वो बुचता है कि मैं कहा हूँ सुजयन ने कहा कि एक मन से तुम कोमा में थे उसने बुचा कि डेविड का क्या हुआ सुजयन के देखी पुलीस के आने से पहले हो वहाँ से भाग गया था अब इसके बाद एक नए हुलिया में हम डेविड को फिर से सूपर शॉप में देखते है जिस तरीके से हो सुजयन से मिला था उसी तरीके से किसी और लड़की से हो मिल रहा है इतना सब कुछ करने के बाद भी हो भाग किया था यही बड़े मूवी एंड हो जाती है यह मूवी इसी टाइब के एक सेरियल किलर से इंस्पार थी है कर दो कर दो